बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है आफिया, आप देख रहे हैं Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बनी है टमाटो प्यूरी। तो जी हाँ जनाब, बहुत ही सिंपल सी टमाटो प्यूरी की रेसिपी आप लोगों से शेयर करूँगी। ये आप लोग बना के सेव कर सकते हैं कम अज़ कम पाँच से छः महीने के लिए। टमाटर अभी सस्ते हैं तो टमाटर को सेव कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले टमाटर ले लिए मैंने, टू के जी टमाटर लेंगे। इनको रफली मोटा मोटा सा चॉप कर लूँगी मैं। इस तरह इनका मुँह उतारेंगे, इस तरह के चार चार टुकड़े, पाँच पाँच टुकड़े करके मोटे मोटे से रफली चॉप कर लेंगे इन्हें। तो ये देखिए सारे टमाटर मैंने कट कर लिए। अब इनको मैं मशीन में डालूँगी जग में और ब्लेंड कर लूँगी इसे अच्छी तरह। आप लोगों ने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस की करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो ये देखिए इस तरह सारे टमाटर को मैंने पीस लिया। अब जिस कढ़ाई में मैंने इनको पकाना है उसी कढ़ाई में मैं छन्नी रखूँगी और सारी पेस्ट को छान लूँगी अच्छी तरह, ताकि पल्स हमें मिल जाए और बीज जो छिलके हों उनको निकाल दें छन्नी की मदद से। इस तरह सारे टमाटरों को छान लूँगी मैं। ये देखिए इस तरह सारे टमाटरों को मैंने अच्छे से छान लिया है। अब मैं रखूँगी इसे पकने के लिए। देखिए माशाल्लाह से काफ़ी सारा पल्स निकल आया है इनका। तो अब इनको चूल्हे के ऊपर रख देंगे पकने के लिए। कम अज़ कम पैंतीस से चालीस मिनट लगेंगे इन्हें पकने के लिए। हाई फ्लेम पे इसे पकाते रहेंगे। इतना पकाएंगे कि जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए, सारा इसका पानी खुश्क ना हो जाए। दो, दो स्टिक दालचीनी के डाल दूँगा मैं इसके एक एक इंच के। वन टीस्पून के करीब मैंने नमक डाल दिया इसमें और अच्छी तरह मिक्स कर देंगे एक दफ़ा। बीच बीच में चलते फिरते चम्मच चलाते रहेंगे ताकि ये जले ना और अच्छे से पकना शुरू हो जाए। तो ये देखिए बीस मिनट हो गए पकते हुए, काफ़ी हद तक पकना शुरू हो गया ये। एक दफ़ा चम्मच चला के बीच में मिक्स किया तो ये देखिए अच्छे से गाढ़ा होना शुरू हो गया। चम्मच चला चला के इसे पकाते रहेंगे अच्छे से। ये काफ़ी लंबा अरसा तक आप महफूज कर सकते हैं। तो ये माशाल्लाह से गाढ़ा होगी टमाटो प्यूरी हमारी। अब मैं इसे उतार के ठंडा करके आइस क्यूब्स की ट्रे जो होती है उसमें रख के सेट कर सकते हैं, जमा भी सकते हैं। आप चाहें तो एट एट बर्नी में भर के रख लें फ्रिज में। तो दालचीनी के टुकड़े डाले तो वो निकाल लूँगी मैं इसे इस तरह। बस अब मैं जमा के दिखाती हूँ आप लोगों को इनके। इस तरह देखिए क्यूब्स की शक्ल में मैंने इन्हें जमा लिया है और बाकी जो बचा था मैंने जब बर्नी में डाल दिया सारा का सारा। तो ये देखिए माशाल्लाह से काफ़ी लंबे अरसे तक हम इसे सेव कर लेंगे। बहुत ही अच्छी सी हमारी टमाटो प्यूरी से बन गई है। तो इसे वन के जी चिकन में एक क्यूब्स डाल के आप आराम से सालन बना सकते हैं। तो इसी के साथ मैं इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है आफिया, आप देख रहे हैं Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बनी है टमाटो प्यूरी। तो जी हाँ जनाब, बहुत ही सिंपल सी टमाटो प्यूरी की रेसिपी आप लोगों से शेयर करूँगी। ये आप लोग बना के सेव कर सकते हैं कम अज़ कम पाँच से छः महीने के लिए। टमाटर अभी सस्ते हैं तो टमाटर को सेव कर लेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले टमाटर ले लिए मैंने, टू के जी टमाटर लेंगे। इनको रफली मोटा मोटा सा चॉप कर लूँगी मैं। इस तरह इनका मुँह उतारेंगे, इस तरह के चार चार टुकड़े, पाँच पाँच टुकड़े करके मोटे मोटे से रफली चॉप कर लेंगे इन्हें।
तो ये देखिए सारे टमाटर मैंने कट कर लिए। अब इनको मैं मशीन में डालूँगी जग में और ब्लेंड कर लूँगी इसे अच्छी तरह। आप लोगों ने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस की करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो ये देखिए इस तरह सारे टमाटर को मैंने पीस लिया। अब जिस कढ़ाई में मैंने इनको पकाना है उसी कढ़ाई में मैं छन्नी रखूँगी और सारी पेस्ट को छान लूँगी अच्छी तरह, ताकि पल्स हमें मिल जाए और बीज जो छिलके हों उनको निकाल दें छन्नी की मदद से। इस तरह सारे टमाटरों को छान लूँगी मैं। ये देखिए इस तरह सारे टमाटरों को मैंने अच्छे से छान लिया है। अब मैं रखूँगी इसे पकने के लिए। देखिए माशाल्लाह से काफ़ी सारा पल्स निकल आया है इनका। तो अब इनको चूल्हे के ऊपर रख देंगे पकने के लिए। कम अज़ कम पैंतीस से चालीस मिनट लगेंगे इन्हें पकने के लिए। हाई फ्लेम पे इसे पकाते रहेंगे। इतना पकाएंगे कि जब तक ये गाढ़ा ना हो जाए, सारा इसका पानी खुश्क ना हो जाए। दो, दो स्टिक दालचीनी के डाल दूँगी मैं इसके एक एक इंच के। वन टीस्पून के करीब मैंने नमक डाल दिया इसमें और अच्छी तरह मिक्स कर देंगे एक दफ़ा। बीच बीच में चलते फिरते चम्मच चलाते रहेंगे ताकि ये जले ना और अच्छे से पकना शुरू हो जाए। तो ये देखिए बीस मिनट हो गए पकते हुए, काफ़ी हद तक पकना शुरू हो गया ये। एक दफ़ा चम्मच चला के बीच में मिक्स किया तो ये देखिए अच्छे से गाढ़ा होना शुरू हो गया। चम्मच चला चला के इसे पकाते रहेंगे अच्छे से। ये काफ़ी लंबा अरसा तक आप महफूज कर सकते हैं। तो ये माशाल्लाह से गाढ़ा होगी tomatopuree हमारी। अब मैं इसे उतार के ठंडा करके आइस क्यूब्स की ट्रे जो होती है उसमें रख के सेट कर सकते हैं, जमा भी सकते हैं आप चाहें तो एट एट बर्नी में भर के रख लें फ्रिज में। तो दालचीनी के टुकड़े डाले तो वो निकाल लूँगी मैं इसे इस तरह। बस अब मैं जमा के दिखाती हूँ आप लोगों को इनके। इस तरह देखिए क्यूब्स की शक्ल में मैंने इन्हें जमा लिया है और बाकी जो बचा था मैंने जब बर्नी में डाल दिया सारा का सारा। तो ये देखिए माशाल्लाह से काफ़ी लंबे अरसे तक हम इसे सेव कर लेंगे। बहुत ही अच्छी सी हमारी tomatopuree से बन गई है। तो इसे वन के जी चिकन में एक क्यूब्स डाल के आप आराम से सालन बना सकते हैं। तो इसी के साथ मैं इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफिज़।